बच्चे हो या बड़े हो, sandwiches सबको बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं, इसलिए आज मैं आपके लिए चार अलग अलग तरह के sandwich की रेसिपीज़ लेकर आई हूँ। तो चलिए फिर फटाफट से शुरुआत करते हैं अनियन टोमेटो sandwich के साथ में। लेंगे और उसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज, एक कटा हुआ टमाटर, इसके साथ ही लेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें। अगर आपको स्पाइसी कम पसंद है तो आप हरी मिर्ची एक ही डालें। इसके साथ ही हम ले रहे हैं धनिया। मसालों में डालेंगे आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। खटाई में हम डाल रहे हैं एक चम्मच आमचूर पाउडर। आप चाहें तो इसकी जगह चाट मसाला भी डाल सकते हैं। अब आधा चम्मच मैं इसमें घी डाल रही हूँ। घी की जगह आप तेल या बटर भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को हम अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे। बहुत ही क्रंची और जूसी ये sandwich बनकर तैयार होता है। आपको मज़ा आ जाएगा इसे खा के। ये देखिए, फिलिंग बढ़िया सी बनकर तैयार हो गई है। तो ये जो फिलिंग है, ये जो मसाला है, इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ मैंने वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं। अब जो मसाला हमने प्याज और टमाटर का तैयार किया है वो इस पर हम अच्छे से डाल देंगे। ब्रेड पर नीचे बटर या चटनी कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। ये प्याज और टमाटर का जो मसाला है ये अपने आप में ही बहुत बढ़िया बनकर तैयार होता है, तो आपको एक्स्ट्रा किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही मसाला लग जाएगा, दूसरी ब्रेड से हम इसे कवर करके थोड़ा सा प्रेस कर देंगे। अब हमने यहाँ पर तवे को गरम कर लिया है और गरम तवे पर हम डाल रहे हैं बटर। बटर की जगह आप घी या तेल भी डाल सकते हैं। एकदम लो से मीडियम फ्लेम पर sandwich को हम अच्छे से तीन से चार मिनट तक सिकने देंगे। मतलब एक साइड जो है वो तीन से चार मिनट लगेगा सिकने में, तभी ये जो ब्रेड है वो बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। ऊपर से भी मैंने बटर लगाया है, आप तेल या घी जिसमें भी बना रहे हैं वो अच्छे से ऊपर की ब्रेड पर लगाइए। प्रेस करते हुए अच्छे से इसे संभलते हुए पलट दीजिए ताकि जो मसाला है वो बाहर ना निकले। बहुत ही क्रिस्पी sandwich ये बनकर तैयार होता है। तीन से चार मिनट मैंने इसे दूसरी तरफ से भी सेका है और ये बहुत ही अच्छे से सिक गया है। दोनों तरफ से बढ़िया गोल्डन सा कलर इसका आ गया है। तो ये जो sandwich है ये यकीन मानिए आपको बहुत पसंद आने वाला है। फटाफट बन जाता है, कोई ज़्यादा तामझाम नहीं है। इसे काट कर मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। काटने से आपको पता लग रहा होगा कि ये कितना क्रंची बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए, बहुत ही बढ़िया ये बनकर तैयार हुआ है। एकदम चटपटा सा लगता है। केचप या चटनी के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। और अब हम बनाएंगे चीज़ी चीज़ी sandwich जो बच्चों को स्पेशली सबसे ज़्यादा पसंद आता है। चलिए शुरू करते हैं। एक बोल में हम ले रहे हैं एक कटा हुआ प्याज, आधी कटी हुई शिमला मिर्ची, बॉईल किए हुए कॉर्न्स हमने आधा कप लिए हैं, एक कटा हुआ टमाटर, अब इसमें हम डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार। इसके साथ ही आधा चम्मच ऑरिगेनो, एक चम्मच रेड चिली फ्लेक्स, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है हमने और दो चम्मच हमने इसमें मेयोनीज़ डाला है। मेयोनीज़ आप चाहें तो थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ों को अब हम बढ़िया तरीके से मिक्स कर देंगे। अब जैसे ही ये सारी चीज़ें मिक्स हो जाएँगी, एक बढ़िया सी टॉपिंग बनकर तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। फिलिंग हमारी बनकर तैयार है तो इसे अब हम साइड में रख देते हैं। अब हम बनाएँगे गार्लिक बटर, जिसके लिए यहाँ पर हम ले रहे हैं दो बड़े चम्मच बटर के। बटर को हमने थोड़ा सा मेल्ट करके लिया है, आप चाहे तो सॉफ्ट बटर भी ले सकते हैं। इसमें हम मिलाएँगे लहसुन। लहसुन को हमने ग्रेट कर लिया था पहले ही, चार से पाँच कलियाँ लहसुन की है। थोड़ा सा हरा धनिया लेकर सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे तो जो गार्लिक बटर है वो बनकर तैयार हो जाएगा। अब हमने यहाँ पर एक ब्रेड ले ली है। ब्रेड पर हम लगाएँगे जो फिलिंग हमने तैयार की थी प्याज, टमाटर, शिमला मिर्ची वाली, वो फिलिंग हम इसके ऊपर अच्छे तरीके से लगाकर हल्का हल्का सा प्रेस कर देंगे। अब इसके ऊपर हम लगा रहे हैं मोज़रेला चीज़। आप चाहें तो जो भी चीज़ आपके पास में अवेलेबल हो वो आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे पास मोज़रेला था तो मैंने वो यूज़ किया है। इसके बाद में थोड़ा सा रेड चिली फ्लेक्स ऊपर से डाल देंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो भी डाल देंगे। आपके पास जो भी इटालियन हर्ब्स रखे हुए हैं आप वो यूज़ कर सकते हैं। इस ब्रेड को अब हम ऐसे उठा कर साइड में रख देंगे। एक दूसरी ब्रेड मैं यहाँ पर लूँगी। आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड लिया है। अब ये जो दूसरी ब्रेड है इसके ऊपर हम लगाएँगे चीज़, मोज़रेला चीज़ ही यूज़ किया है यहाँ पर भी मैंने। चीज़ के ऊपर हम डाल देंगे चिली फ्लेक्स थोड़ा सा, थोड़ा सा ऑरिगेनो। तो ये जो ब्रेड है ये हमारा सबसे लास्ट वाला लेयर रहेगा। इसके ऊपर ये जो लेयर हमने ब्रेड का पहले तैयार किया था टॉपिंग वाला, वो हम इसके ऊपर रख देंगे और तीसरे ब्रेड से हम इसे कवर कर देंगे। ये लीजिए हमारा जो sandwich है वो तैयार हो गया है। तवा ले लेंगे, तवे पर लगाएँगे गार्लिक वाला बटर जो हमने पहले से ही तैयार करके रखा था। अब जो sandwich हमने बनाया था वो हम इसके ऊपर रख कर मीडियम फ्लेम पर इसे अच्छे से हम सेक लेंगे। ऊपर का जो ब्रेड स्लाइस है उसके ऊपर भी हम गार्लिक वाला बटर जो है अच्छे तरीके से एकदम स्प्रेड कर देंगे। थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर इसे बढ़िया क्रिस्पी होने देंगे और उसके बाद बहुत ही आराम आराम से संभलते हुए हम इस sandwich को पलट देंगे। अब जैसे ही हम sandwich को पलट देंगे हम गैस को बंद कर देंगे। इस बात का आप ध्यान रखिएगा। गैस को बंद करने के बाद हम यहाँ पर ऊपर जो ये ब्रेड है जो हम ऑलरेडी सेक चुके हैं उस पर लगाएँगे हम टोमेटो केचप। आप चाहें तो पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं अगर आपके पास में रखा हुआ है तो। टोमेटो केचप के बाद में हम वही फिलिंग मेयोनीज़ वाली जो हमने बना कर रखी थी वो हम इसके ऊपर अच्छे से डाल देंगे। अच्छे तरीके से हम पूरी फिलिंग को स्प्रेड कर देंगे। इसके साथ ही दोबारा हम इसके ऊपर चीज़ लगा देंगे। मोज़रेला चीज़ हमने यूज़ किया है तो वो हम अच्छे से डाल देंगे इसके ऊपर, बढ़िया तरीके से स्प्रेड करेंगे। फिर से चिली फ्लेक्स हम लोग ऊपर से स्प्रिंकल करेंगे और ऑरिगेनो स्प्रिंकल करेंगे। अब गैस को हम दोबारा ऑन करेंगे, लो फ्लेम पर इसे ढक कर पकाएँगे तब तक जब तक चीज़ अच्छे से मेल्ट नहीं हो जाता। तो ये देखिए चीज़ जो है वो बढ़िया तरीके से मेल्ट हो गया है। बहुत ही क्रिस्पी ये sandwich बनकर तैयार हुआ है। आप इसे sandwich की जगह पिज़्ज़ा भी कह सकते हैं। चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं मेरा पर्सनल फेवरेट आलू टिक्की sandwich. आलू टिक्की बर्गर खाया है ना, तो बस sandwich भी ट्राई करके ज़रूर से देखिए। सॉस बनाने के लिए एक बोल में मैं ले रही हूँ मेयोनीज़। दो बड़े चम्मच मेयोनीज़ के लेंगे और एक बड़ा चम्मच टोमेटो केचप का लेंगे। इन दोनों को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। बहुत ही क्रीमी और यमी सॉस बनकर तैयार होती है। आप इसे दूसरे sandwiches में भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा इसे हम साइड में रख देंगे। आगे बढ़ते हैं। अब हम ले लेंगे एक दूसरा बोल और इसमें डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लावर। साथ ही इसमें एक चौथाई कप हम पानी डाल देंगे। कॉर्नफ्लावर और पानी को हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इसमें कोई भी गुठलियाँ नहीं रहनी चाहिए। ये देखिए इसका जो फ्लोइंग कंसिस्टेंसी है बिल्कुल ऐसी ही इसकी स्लरी हमें तैयार करनी है। अब हम बनाएंगे टिक्की। टिक्की के लिए हम यहाँ पर ले रहे हैं दो आलू बॉयल और मैश किए हुए। इसमें हम डालेंगे दो कटी हुई हरी मिर्चें, दो चम्मच ब्रेड क्रम्स, स्वाद के अनुसार नमक, आमचूर पाउडर एक चम्मच खटाई के लिए आप चाहें तो चाट मसाला भी डाल सकते हैं, और एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। ब्रेड क्रम्स बनाने के लिए ब्रेड को तवे पर अच्छे से सेक के कड़क कर ले और उसके बाद मिक्सी में पीस दें तो ब्रेड क्रम्स तैयार हो जाएंगे। आलू का मिक्सचर बनकर तैयार है। अब हम इसका पोर्शन अपने हाथों में लेकर अच्छे से गोल करेंगे। उसके बाद इसे थोड़ा सा प्रेस करेंगे और घुमाते हुए इसकी हम बढ़िया सी टिक्की तैयार कर लेंगे। यूजुअली जैसे हम टिक्कियाँ बनाते हैं बिल्कुल वैसी ही बनानी है। अब टिक्की बनकर तैयार है तो इसे हम डिप कर देंगे कॉर्नफ्लावर वाली स्लरी में जो अभी-अभी हमने बनाई थी। अच्छे से इसे डिप करने के बाद में हम इस टिक्की को कोट कर देंगे ब्रेड क्रम्स के साथ में। हर जगह से, साइड से, ऊपर से, हर जगह से हम ब्रेड क्रम्स अच्छे से कोट करेंगे। इससे जो हमारी टिक्की है वो बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। यहाँ हमने तेल गरम करने रख दिया है। टिक्कियों को हम तेल में डाल देंगे। फ्लेम जो है वो मीडियम पर रहेगा। जब तेल गरम हो जाएगा तब हम फ्लेम को मीडियम पर करेंगे और दोनों तरफ से पलट पलट के टिक्कियों को अच्छे से गोल्डन होने तक सेक लेंगे।
हमारी ये जो टिक्कियाँ हैं, आप देख सकते हैं, बढ़िया क्रिस्पी गोल्डन हो चुकी है। इस टाइम पर हम इन्हें साइड में निकाल देंगे, किसी टिश्यू पेपर पर निकाल देंगे और अलग से रख देंगे। यहाँ हमने दो ब्रेड लिए हैं, जिन पर हम अच्छे से बटर अप्लाई करेंगे। इसके बाद दोनों ब्रेड्स पर हम लगाएँगे सॉस, मेयोनीज और केचप का मिक्सचर जो हमने तैयार किया था। इस सॉस को अच्छे से दोनों ब्रेड पर लगाएँ, कंजूसी बिल्कुल भी मत कीजिएगा, बहुत ही क्रीमी सॉस बनती है ये और sandwiches में बहुत बढ़िया लगती है। सॉस लगाने के बाद किसी भी एक ब्रेड पर हम टिक्की को रख देंगे। टिक्की को हम हल्का सा प्रेस कर देंगे, हल्का सा दबा देंगे, फैला देंगे। ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डाल देंगे। अब इसमें हम रखेंगे गोल कटे हुए टमाटर और गोल कटे हुए प्याज। आप चाहें तो इसमें खीरा, कैप्सिकम या जो भी आपको सब्जियाँ पसंद है आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा चाट मसाला और नमक हम स्प्रिंकल करेंगे और दूसरी ब्रेड से हम इसे कवर कर देंगे। अगर आप चाहें तो इसमें चीज़ भी डाल सकते हैं। हम इसे विदाउट चीज़ बना रहे हैं। ऊपर से मैंने थोड़ा सा बटर लगाया है, तवा हमने गरम कर लिया है और बटर वाली साइड को हम नीचे रख देंगे, पहले हम उसे सेकेंगे। ऊपर साइड भी, ऊपर की ब्रेड पर भी हम थोड़ा सा बटर लगाएँगे। थोड़ी देर हम इसे अच्छे से सिकने देंगे और उसके बाद हम इसे बहुत ही आराम से संभलते हुए पलट देंगे। ऊपर से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और दूसरी तरफ भी अच्छे से सिकने देंगे। जब दूसरी तरफ से सिक जाएगा तब हम दोबारा इसे पलट देंगे। तो लीजिए, तैयार है गर्मा गर्म आलू टिक्की sandwich. किसी बर्गर से कम नहीं है ये, ट्राई करके देखिएगा, आपको पसंद आएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं और बनाते हैं वेज क्लब sandwich. ये तवा गरम कर लिया है हमने और इस पर रख देंगे हम ब्रेड्स। तीन ब्रेड ली है हमने, वाइट ब्रेड ली है, आप ब्राउन भी ले सकते हैं, ये आपका चॉइस है। ब्रेड को थोड़ी थोड़ी देर में हमें पलटना है और एकदम लो फ्लेम पर हमें इसे सेकना है ताकि ये गोल्डन और क्रिस्पी हो जाए। लो फ्लेम पर ही ये क्रिस्पी बनेंगी। तो देखिए गोल्डन क्रिस्पी हो गई हैं ये दोनों तरफ से। आप चाहें तो टोस्टर भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे ये हो जाएगा हम इसे साइड में रख देंगे और अब तवे पर हम डाल देंगे थोड़ा सा बटर। अच्छे से बटर को फैला देंगे पूरे तवे पर। फ्लेम जो है वो लो से मीडियम पर कर देंगे। और अब इसमें पनीर के स्लाइसेस हम रख देते हैं, क्योंकि तवा गर्म है तो पनीर के जो स्लाइसेस हैं वो जल्दी ही फ्राई हो जाएँगे। हमें इन्हें शैलो फ्राई करना है तब तक जब तक ये बढ़िया गोल्डन से नहीं हो जाते। ये देखिए इस तरीके से हल्के हल्के गोल्डन मार्क्स इस पर आने लग जाएँगे। तो आप बस इस तरीके से इन्हें पलट दीजिए, दोनों तरफ से अच्छे से हमें इन्हें सेकना है। अब क्योंकि पनीर हमें फीका फीका ना लगे इसलिए मैं इसके ऊपर ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा चाट मसाला डाल रही हूँ। आप चाहें तो थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं, ये आपका चॉइस है।
तो अब थोड़ी देर बाद दोबारा हम इन्हें पलट देंगे ताकि ये जो मसाले हैं ये अच्छे से पनीर के ऊपर स्टिक हो जाएँ। बटर में ये मसाले भी अच्छे से सिक जाएँगे तो पनीर के ऊपर स्टिक हो जाएँगे। दूसरी तरफ़ से भी मैं सेम मसाले डाल रही हूँ, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा चाट मसाला मैंने डाला है। और दोबारा से एक बार पलट देंगे ताकि दूसरी तरफ़ भी जो मसाले हैं वो पनीर के ऊपर बढ़िया से चिपक जाएँ। जैसे ये हो जाएगा इसे हम साइड में रख देंगे। अब यहाँ हमने बोल लिया है जिसमें वेजिटेबल्स को मिक्स करेंगे। तो एक कटा हुआ प्याज हमने लिया है, एक कटी हुई शिमला मिर्ची ले ली है और आधा कप हमने यहाँ पर पत्ता गोभी को काट कर ले लिया है। दो चम्मच हम इसमें मेयोनीज़ के डालेंगे, आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा हम इसमें नमक डाल देंगे, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे और आधा चम्मच चाट मसाला डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स अवेलेबल हैं आप इसमें मिक्स कर सकते हैं। आप इसमें गाजर, कॉर्न्स जो आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। ये जैसे ही मिक्स हो जाएगा इसे साइड में रख देंगे। जो ब्रेड हमने अच्छे से क्रिस्पी की थी वो ले लेंगे, उस पर हम लगाएँगे बटर। बटर के साथ ही आधा चम्मच हम इसमें डाल देंगे मेयोनीज़ और आधा चम्मच ही केचप डालकर दोनों को सबसे पहले अच्छे से मिक्स करेंगे और उसके बाद में पूरी ब्रेड पर अच्छे से हम इसे अप्लाई करेंगे। इसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है, आप इसे मिस मत कीजिएगा। जैसे ये हो जाएगा तो जो वेजिटेबल्स हमने मिक्स करके रखे थे मेयोनीज़ के साथ में वो हम इस पर डाल देंगे इस ब्रेड के ऊपर और अच्छे से इसे पूरी ब्रेड पर स्प्रेड कर देंगे। अब दूसरी ब्रेड लेंगे, उस पर हम दोबारा से बटर लगा लेंगे और इसके बाद हम इस पर डाल देंगे हरे धनिए की चटनी। आप हरे धनिए की चटनी की जगह केचप भी यूज़ कर सकते हैं। कोई आपके पास में चिली सॉस हो या जो भी आपके पास में सॉसेज अवेलेबल हो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। अब इसे इसके ऊपर इस तरीके से डायरेक्टली रख लेंगे, यानी जो चटनी वाला पार्ट है वो ऊपर रहेगा। अब इसके ऊपर पनीर के स्लाइसेस हम रख देंगे जो हमने पहले से ही फ्राई करके रखे हैं। ऊपर से हम टोमेटो के स्लाइसेस डाल रहे हैं, थोड़ा सा कुकम्बर यानी कि खीरा डाल रहे हैं, इसके साथ ही थोड़ा सा प्याज और ऊपर से चाट मसाला भी छिड़क रहे हैं। वेजिटेबल्स आप अपने हिसाब से यूज़ कर सकते हैं। ये है हमारी तीसरी ब्रेड जिसे हमने सेक लिया था, बढ़िया करारा कर लिया था। उस पर भी हमने बटर और साथ ही धनिए की चटनी लगाई है। अच्छे से इसे हम स्प्रेड कर देंगे और इसे इस तरीके से पलट कर बंद कर देंगे। तो sandwich हमारा बढ़िया से तैयार है। चलिए अब हम इसे काट लेते हैं। आप इसे दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, चार में कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो, जैसे आपको अच्छा लगे वैसे यूज़ कीजिए। जो वेजिटेबल्स आपको पसंद हो आप इसमें यूज़ कीजिए। ये sandwich आपको बहुत पसंद आएगा। ये देखिए कितना कलरफुल लग रहा है, ये बच्चों को भी बहुत अच्छा लगेगा। तो केचप या चटनी के साथ इसे एंजॉय कीजिए। कैसी लगी है recipe कमेंट करके ज़रूर से बताइए।